चलो, तो क्या करने वाले हैं, अपन लोग revision करने वाले हैं, तीन topic का, तीन अलग-अलग topic का, सबसे पहना है आप लोगों का BT, BT यानि कि बैटरप नहीं सार, business trust का, दूसरा आपके investment fund का, और तीसरा आपन लोग बात करने वाले हैं, आपके securitization trust का, इसमें सबसे जादा important है business trust उसके बाद importance में दोनों एक बराबर आते हैं, दोस्तों business trust क्या होता है, business trust का taxation कैसे होता है, तो please एक बात समझना, जब हम business trust कहते हैं, तो उसमें दो चीज़े आती है, real estate investment trust, और infrastructure investment trust, यह दोनों trust आते हैं, यह दोनों trust क्या करते हैं, कुछ लोगों से पैसा लेते हैं, जिन directly own करते हैं, यह पर वो किसी SPV में invest करते हैं, जो SPV आगे चल करके अलग-अलग real estate में invest करता है, जो SPV चल करके अलग-अलग real estate में investment करता है, मेरा सबसे पहला सवाल, जो business trust होते हैं, वो अपने units, units issue करते हैं, units holder को, तो प्या यह जो units issue कर रहे हो, क्या इसका listed होना mandatory है, क्या जब नया-nया business trust का concept है था तो इन्होंने listing mandatory करवा रखी थी, पर बाद में इन्होंने बोला listing mandatory नहीं है, तो अभी जो business trust बनते हैं, जरूरी नहीं है कि उनकी units हो है, वो list होंगे, उसके बाद दोस्तों मेंने क्या कहा, business trust में, आपका जो real estate investment trust है, और आपका infrastructure investment trust है, इनके taxability क बाद करते हैं, इन्होंने बहुत simple बोला, कि भईया देखो, SPV से दो तरह का income आएगा, एक तो interest का income आएगा, और दूसरा dividend का income आएगा, ये दोलों को दोलों income से zip करके trust को pass through कर जाएगा, और वो किसके हाथ में taxable हो जाएगा, अपने unit holder के हाथ में taxable हो जाएगा, जो interest income है और जो dividend income है, तीसरा, जो आपको अपने real estate से direct rental income आएगा, वो भी pass through हो जाएगा, और वो किसके हाथ में taxable हो जाएगा, आपकी unit holder में के हाथ में taxable हो जाएगा, तो हमने दो section बनाए, sir, दो section बनाए, section 1023 FC, और 1023 FC है, 1023 FC है, ये बताने के लिए, कि भईया, business trust के हाथ में है ये तीनो income exempt हो जीए, कॉनसी income, जो interest SPV से मिला है, जो dividend SPV से मिला है, और जो rental income आपको real estate से मिला है, जो आप directly own करते हो, उसके अलावा, जितने भी भाकी के income है, वो यहाँ पर taxable हो जाएगे, जितने भी भाकी के income है, वो यहाँ पर taxable हो जाएगे, सर, ये जो तीन income यहाँ इसका मतलब इसके अलावा जो भी इंकम है, जिसका टाक्स कौन बर रहा है, ट्रस्ट बर रहा है, वो इसके हाथ में एक बात समझो, यह जो टाक्स लग जाएगा, आपने बोला ट्रस्ट पर, तक्स है, पर जो आपकी ट्रस्ट हैë, उसके हाँ प्रस्ट के हाँ में होगे, एक इंकम जो, सेक्शन 1-1-1-1-1-2 or 112-1-2-1 वाले इंकम है, मतलब सदें, जो आपके लॉंग टम- शॉक्ट टम इंकम है, वह अर्वाणने जू इंकम है, ना, वह स्पेशल रेट पे ही टाक्स पर उसके अलावा जितने भी income है न वो सारी की सारी income maximum marginal rate पर taxable हो जाएगा, यानि कि 42.774 percentage पर taxable हो जाएगा, यह जो भी income आपके है, किस के हाथ में taxable हो रहा है, business trust के हाथ में taxable हो रहा है, वो इस rate में taxable हो जाएगा, अब दोस्ते एक बात समझे न, यह जो interest income, dividend income और rental income है, क के हाथ में भी माना जाएगा, जो nature of income trust के हाथ में है, वही nature of income unit holder के भी हाथ में माना जाएगा, यह इसकी कला है, उसी proportion में माना जाएगा, यह सारी चीज़े लिखी हुई है, मेरी बात प्लीज ध्यान से सुनना, एक बहुत special बात बोली सर इन्होंने, कि अगर यह जो SPV है, हम थोड़ा सा, हम थोड़ा सा real estate investment trust में investment promote करना चाहते है, तो हमने क्या कहा, आपका जो dividend income है ना, हमने क्या करना चाहते है, यह dividend income भी हम exempt करना चाहते है, मतलब इस पर जीरे tax rate लगाना चाहते है, लेकिन दोस्तों, उसकी एक शर्त है, जीरे tax rate तभी लगाएंगे, अगर यह जो SPV है ना, जो dividend income बाट रही है, उसने 115 BAA के ले opt नहीं किया है, 115 BAA यानि कि क्या सर, यह special rate of tax है, जहां पर आपका tax rate 22% हो जाता है, अगर तुम initially ही tax rate 22% पे दे रहे हो, तो तुम्हारा दिया हुआ dividend exempt कैसे कर सकते हैं, नहीं कर सकते, पर अगर SPV ने 115 BAA opt नहीं किया है, त business trust के हाप में भी exempt है, unit holder के भी आप में exempt है, दोनों के भी हाप में क्या हो जाता है, यह exempt हो जाता है, दोस्तों यह क्या हो गया, यह आपका basic provision हो गया, दोस्तों इसके बाद और चोटी-चोटी कुछ provisions है, मैं एक बात बताओ, यहां पे जो business, यहां पे जो REIT है, माल लो इस स उन्होंने 8 करोर distribute किया, बाकी 2 करोर जो है उन्होंने अपने पास ही रखा, तो क्या, यह जो 2 करोर का undistributed income है, कि इस पे भी tax लग जाएगा, ना जी ना भीया, आपने जितना income distribute किया है उसी पे tax लगेगा, यह जो बाकी का income जो distribute नहीं हुए, वो आप जब distribute करें वे, तब उस पे tax लग जाएगा, क्योंकि sir, यहाँ पे business trust में ऐसा कोई provision नहीं है, जहाँ पे लिखा हो, कि जो undistributed income है न, उसको deemed distributed मानेंगे, ऐसा कहीं पे भी नहीं लिखा है, और last में दोस्तों, इन्होंने एक responsibility डाली business trust में, कि भाईया, तुने income distribute किया न, तो ते को एक distribution का statement बनाना पड़ेगा, और वो statement तु दो लोगों को जमा करेगा, एक तो income tax में principal chief commissioner या chief commissioner को, और दूसरा, तु उस unit holder को भी जमा करना, जमा करेंगे sir, यह statement, यह बाले case में 30th November तक जमा कर देना, और यह बाले case में 30th June तक जमा कर देना, तब जाके हमारा काम हो जाएगा, unit holder के case में 30th June तक और बागी के case में 30th November तक जमा कर देना, sir, यह point आपका हर investment fund में भी आएगा, securitization trust में भी आएगा, दोस्तों, अभी मैं आपको business trust के related, कुछ और important sections बता देता हूँ, जो आपको लोग लिए बहुत important है, please मेरी बात ध्यान से सुनना, सबसे पहला तो section 139.4E क्या कहता है, कि बया हर जो business trust होता है उसको mandatory ली अपना return भरना पड़ता है, उसको return भरना mandatory है, उसका चाहिए basic exemption limit के उपर हो, या नीचे हो घंटा फरक नहीं पड़ता, उसके बाद दोस्तों आपने section 47.17 पड़ा था, जो क्या कहता है पता है, अगर एक SPV है, उसके shares आप दे रहे हो किसको business trust को, बदले में आपको अगर business trust के units मिल रहे हैं तो यह जो exchange हो रहा है, इसको हम transfer नहीं मानेंगे, और transfer नहीं मानेंगे तो capital gain नहीं लगेगा, और जब यह units आप आगे जा करके sell करोगे, तो यह units का cost of acquisition क्या माना जाएगा, वही माना जाएगा, जो आपके shares का cost of acquisition था, period of holding क्या माना जाएगा, जब से आप shares hold करेंगे हो, तभी से उसका period of holding माना जाएगा, बहुत simple सी बाते हैं, उसके दोस्तों, इसके TDS की बात कर लेते हैं, बहुत important है, TDS की बात, SPV जो है वो पैसा देता है business trust को, और business trust पैसा देता है unit holder को, सबसे पहली बात करते हैं, interest का पैसा, जो interest का पैसा SPV business trust को देता है, आप इंटली उसमें TDS कटना चाहिए था 194A में, और दोस्तों, क्योंकि यह interest का income business trust के आप में taxable ही नहीं है, इसलिए 194A में यह TDS applicable नहीं है, Similarly, SPV जब dividend का पैसा दे रहा है, तो dividend का पैसा 194 में TDS कटना चाहिए था, पर क्योंकि अगूं taxable नहीं है, तो TDS नहीं लगेगा, तीसरा जो rental income आ रहा है, SPV से नहीं, directly जो आप asset own करते हो, उससे जो rental income आ रहा है, उस पे 194A का TDS कटना चाहिए था, पर उन्होंने exception बना के लि income गा, तो TDS काटना पड़ेगा, जी हाँ, बिल्कुल काटना पड़ेगा, और वही पर picture में आएगा section 194 LBA, LBA क्या कहता है दोस्तों, कि आप payment unit order को कर रहे हो, तो TDS काटोगे, किता काटोगे, किता करता है, सामने बाला resident है, कि non resident है, अगर सामने बाला resident है, तो आप किता TDS का जाएगा, आप interest ले किता TDS काटोगे, 5% का TDS काटोगे, क्योंकि sir, क्योंकि NR के हाथ में taxable भी उतना ही होगा, आप अगर एक section पड़ोगे 115 A, वहाँ पर लिखा है, कि NR के हाथ में tax भी 5% लगेगा, तो आप 5% का TDS काटोगे, दूसरा, अगर आप dividend income की बात करो, तो dividend income तीसरा, जो आपका rental income है, वहाँ rates and force के सापसे काटोगे, rates and force मतलब क्या, section 195 के सापसे काटोगे, आप 195 के सापसे TDS देख लेना, ये कहाँ पर लिखा हुआ है, 194 LBA में, लेकिन इसके साथ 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 सर, आप एक complimentary पढ़ लोतो, 194 LC, 194 LC, 194 LC क्या बात करता है, एक specific चीज के बार bond issue किया है, उस पर अगर आप interest का payment कर रहे हो ना, तो law ने कहा, usually 5% का TDS करता है, लेकिन दोस्तों, लेकिन दोस्तों, ये जो तुम्हारा bonds तुमने issue किया है ना, अगर वो listed है कहाँ पे, recognized stock exchange में, कौन से बाने recognized stock exchange में, IFSC के, IFSC के recognized stock exchange में, तो दोस्तों, अगर ये आपका 31st July, 1st July 2023 के पहले ये bond issue हो रहा था, तो आपको 4% का TDS करता है, लेकिन अगर 1st July के बाद, 2023 के बाद, अगर ये issue हो रहा है ना, तो 9% का TDS करते हैं, किस पे, जो interest का payment कर रहे हो, आप उस पे, 5%, 4%, 9%, कहाँ पे लिखा है, 194 LC, ये थोड़ा अलगी provision है sir, कर 194 LC का, ये कब payment हो रहा है कोई foreign currency bond या loan को, उसमें जो interest जा रहा है, वो 194 LC में attract होगा, अरे तुम मेरी बात समझे क्या sir, अरे, did you understand, 194 LBA कब लगता है ध्यान वो, जो आप interest की बात कर रहे हो ना, को interest SPV से आए, SPV के अलावा, अगर को interest की बात कर रहे हो ना, तो 194 LC में चला जाएगा, ये आपका पूर investment fund होता है, investment fund क्या गरता है sir, investment fund आपसे पैसा लेता है, आपको अपना unit holder बनाता है, और unit holder बनाने के आपका पैसा invest करता है, पैसा invest करनेगा, जो भी income आते है, उसको वो distribute कर देता है, तो हमने बुला, कि investment fund के हाथ में, PGVP income taxable हो जाएगा, मतलब इसके हाथ में PGVP income exempt हो जाए sir, कौन से rate पे taxable होगा, दोस्तों ये वाला तो slab rate पे taxable होगा, ये वाला तो slab rate पे taxable होगा, और PGVP income क्या, वो depend करते है, अगर आपका investment fund company है, तो जो company के लिए rate है, क्या rate है company के लिए, या तो 30% या 25%, 25% का अप, जब आपका previous year का turnover जो है, वो 400 करोडिया उससे कम है, previous year 2021 का, तो जो अगर आप firm निकले, तो firm के case में 30%, और अगर firm के अलाबा कुछ और other person निकले, मतला मालो AOP, BUI बगरा निकल गए, तो हम आपको MMR में taxable कर देंगे, maximum marginal rate में taxable कर देंगे, इसकी motor ये है, कि भईया तो company या firm भी बना, उसके अलाबा कोई और structure मत बना, company या firm भी बना, और PGVP जो है, वो unit holder के हाद में taxable नहीं है, पर दोस्तों, आगे बढ़के बात करते है, loss के बारे में, कभी-कभी अगर investment fund को loss हो गया, तो उसका क्या, सर पहले तो, loss का जो भी set-off, head-off, जो भी होता है, carry forward, जो आपका capital gain का loss, अगर set-off होता है, तो salary house property, जिसका भी loss है, उसक करने गया, आप net-net-net निकालो, कि भी आप PGVP head में क्या हो रहा है, और बाकी head में क्या हो रहा है, अप PGVP head का सबसे important है, अगर आपका PGVP head का loss है, तो कोई problem ही नहीं है, carry forward कर जाएगा, कौन, आपका investment fund, खुद, पर अगर PGVP के अलावा, किसी other head का loss है, तो वैसे तो other head का gain unit holder के आप में taxable होता है, तो other head का loss क्या होगा, ideally unit holder को carry forward करने बोलना चाहिए, पर दोस्तों हमने क्या सोचा, कि loss मानलों आपका long term capital loss हो गया, long term capital loss हो आप 3 साल से जादा, अगर कोई security hold कर रहे हो, तो long term capital loss हो गया, अब long term capital loss है, तो भी अभी कोई नया-nया unit holder बनाए, उसको carry forward करने दोगे, यह अच्छा रहेगा क्या, नहीं ना, तो इसलिए हमने क्या बोला, long term, आपका कोई भी other losses है ना, जो सर्फ वही unit holder carry forward कर सकता है, जो 12 महने से जादा unit hold कर रहा है, बतलब अगर आप 12 महने से कम unit hold कर रहे हो, तो आपके हिस्से का loss है ना, वो चू मंतर हो वो चू मंतर हो जाएगा, अरे तुमको मेरी बात दमाग में जा रही क्या, उनको मेरी बात समझ में आ रही क्या, सर ये क्या हो गया, ये investment fund के बारे में हो गया, कि investment funds बैठा, पर एक चीज बचा हुआ है अभी भी, investment किसके हाथ में क्या taxable होगा, वो तो अपन समझ गए, औ कौनसे रेट पर भी होगा, वो भी अपन समझ गए, पर सर यहाँ पर एक key point ये है, key point ये है, कि income, investment fund अगर उसका कोई undistributed income भी है तो उसको उस साल distributed माल लिया जाएगा, बतलब 10 करोर में से मालो, आपने 8 करोर बाटा है, 2 करोर आपने नहीं बाटा है, तो 2 करोर को भी माल कि ये उसी proportion में बटा है, जिस proportion में 8 करोर बटा है, और आपके हाथ में taxable हो जाएगा, फिर जब बाद में आप आच्छली जाकर उसको distribute करोगे, फिर से taxable हो जाएगा, जब भी में distributed माल लिए, तो आगे जब जाके, actual में distribution करोगे, तो उसमें कोई tax implication नहीं आएगा, ये क्य वाला 30 जून तक statement देना पड़ेगा और क्यों TDS भी कटेगा जी हां जी हां जब आपका investment funder अपने unit holder को payment करता है ना तो TDS कटेगा पर इसका जो TDS आएगा ये थोड़ा relatively simple होगा this will be deducted under 194 LBB LBB उट पर LBA था यहां पर LBB आ गया sir LBB में क्या rate of tax लगेगा वो depend करता है कि आप resident क को payment कर रहे हो कि non-resident को payment कर रहे हो अगर आप resident को payment कर रहे हो तो आपका TDS कटेगा 10% पर अगर आप non-resident को payment कर रहे हो या foreign company को pay कर रहे हो तो आपको rates and force लगेंगे बतलब जो आपका basically 195 के rates वो applicable हो जाएंगे ये क्या हो गया आपका 194 LBB आ गया मेरी बात समझे क्या और last concept आपक basically pants के पास जाता है और उनके loans खरीता है उनके loan portfolios खरीता है उसमें कुछ अच्छे loan भी होते है कुछ बुडे loan भी होते है और उन loan portfolio से पैसा recover करता है अपना interest का पैसा लेता है और उसको किसको दे देता है investors को दे देता है ज्यान से सुनो मैं आपको securitization का पूरा concept तो नहीं समझाऊंगा क्योंकि वहाप SFM में already पढ़ते हो वहाप SFM में और economic law के surface में भी पढ़ते हो कि दोस्तो एक securitization trust form होता है और trust क्या करता है जा के loan portfolio ले ले लेता है trust loan portfolio लेने के पैसा कहां से लाता है वो पैसा लाता है इन लोगों से जिसको हम investor का नाम देंगे ना कि unit holder ये investor इसको पैसा देता है और ये जा करके मालो 1500 करोड का loan portfolio है जिसको कितने में खरीद लेता है 100 करोड में क्योंकि उसमें से कुछ तो bandage भी होने वाले है वो band को भी पता है और इसको भी पता है और फिर वो क्या करता है पूरी थाकत लगाता है ये 100 करोड के loan portfolio से 120 करोड कर very होती है रभ्ता है कि है 100 करोड कर आपको fixed interest तो मिलता ही रहते है वो interest को आप क्या करते हो वह आप अपने सब्चर गाते हो होग्चें करते हो दोस्तों इसमें या rate पर कटेगा, रजा वापस से डिपेंड करेगा, कि सामने R है कि N O N R है, अगर R है तो अलग, N R और foreign company है तो अलग, R, N R in foreign company में तो बहुत आसान कर दिया, इनोंने rates जिए मज़े ही मज़े होंगे, party party हो गया, पर दोस्तों, तो अगर R की बात करू, तो इन्होंने डिवाइड किया, कि सामने वाला जो इंवेस्टर है, वो इंडिविजुल हुएफ है, या सामने वाला जो इंवेस्टर है, वो अगर इंडिविजुल हुएफ है, अगर इंडिविजुल हुएफ है, तो हमने बोला सिफ 25% पर हम क्या ल देंगे 30% का TDS लगा देंगे और अपना काम हो जाएगा यह तीनों हमारा प्रॉपर रिविजिन है तीनों ट्रस्ट का तीनों अलग-अलग का बिजनेस ट्रस्ट का इंवेस्ट्मेंट फंड का और सेक्योरिडाइजिशन ट्रस्ट का अरे तुमको समझा क्या हां सर